तीन चीजों को मिलाकर किया गया यह उपाय आपके जीवन में धन की करेगा बारिश। हम बात करने वाले हैं आज एक ऐसे उपाय की जो सीधे सीधे धन से संबंधित है, संपत्ति को बढ़ाने से संबंधित है या आपके जीवन में आ रही किसी भी प्रकार की धन से संबंधित समस्याओं को समाप्त करने का काम करेगा। यह उपाय एक क्रमबद्ध तरीके से लगातार कुछ दिन किया जाएगा। वीडियो को अंत तक देखेंगे। साधारण तरीके से किया गया यह उपाय आपके जीवन में आ रही किसी भी प्रकार की धन संबंधी समस्याओं को समाप्त करने के साथ-साथ आपके जीवन में धन के भंडार भरता है और आप कह के चल सकते हैं कि ये बारिश की तरह पैसा आपके जीवन में लेके आता है। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। राधे राधे मित्रों, स्वागत है ASTRO ASRAM पर। आज हम बात कर रहे हैं धन के एक ऐसे उपाय की जिसको क्रमबद्ध तरीके से 43 दिन करने के बाद आप देखेंगे अपने जीवन में एकदम चमत्कारिक लाभ होते हुए। यह उपाय शुक्रवार के दिन से आपको शुरू करना है और फिर लगातार 43 डेज आपको करना है। इस उपाय को कोई भी महिला, कोई भी पुरुष अपने लिए कर सकता है और यह महिलाओं को अशुद्ध दिनों में भी करने वाला उपाय है। क्या करना चाहिए अंत तक आप देखेंगे, क्रमबद्ध तरीके से मैं बता रहा हूं। यदि आप जैसा वीडियो में बताया गया है उसी प्रकार से करते हैं तो आपके जीवन में धन से संबंधित जो भी समस्याएं हैं समाप्त होने लगेंगी। आपको सबसे पहले एक छोटा सा जार चाहिए होगा जिसको कांच का जार कहते हैं, और आपको ढक्कन वाला जार चाहिए होगा या कोई छोटा सा कांच का ऐसा बॉटल जो चौड़े मुंह वाला हो, वो आपको यहां पर ढक्कन के साथ चाहिए होगा। अगर कोई प्रयोग किया हुआ आपके घर में ऐसा जार है जो किसी चीज में प्रयोग किया था, अगर वो साफ करके भी आप उसको प्रयोग करना चाहते हैं तो उसको निश्चित रूप से कर सकते हैं, या घर में बाहर से नया लाकर भी आप उसको प्रयोग में ला सकते हैं। अब आपको करना यह है कि थोड़े से तेज पात के पत्ते ले लीजिए और उनको छोटा-छोटा पीस में काट लीजिए, और तेज पात के पत्ते छोटे-छोटे पीस में दो-दो तीन-तीन इंच के आप काट लीजिए और उनको तेज पात के पत्तों को सबसे पहले उस जार में डालिए। फिर आप बिना टूटे चावल एक मुट्ठी ले लीजिए और बिना टूटे चावल एक मुट्ठी उसमें डाल दीजिए। एक चम्मच घी यदि गाय का मिल पाए तो बहुत बेहतर रहेगा। गाय का शुद्ध घी एक चम्मच आप उसमें डाल दीजिए और इसके बाद आप उसमें जो चीजें डाली हैं इसके साथ-साथ आप इसमें 100 एम एल आप देख लीजिए 100 एम एल कितना हो रहा है, 100 एम एल के आसपास आप इसमें डिस्टल वाटर यानी कि या तो कोई पानी ऐसा जो पैक्ड वाटर आता है या किसी के घर में गंगाजल अगर है तो सबसे बेहतर है, गंगाजल आप डाल दीजिए। और इसके साथ-साथ आप इसको जब रखने की बात आती है तो इसको ढक्कन बंद कर देंगे।
और ढक्कन बंद कर कर आप इसको सुरक्षित स्थान पर रखेंगे। लेकिन आपको करना यह है कि यह उपाय जैसे आज शुक्रवार है, आज से मान लो आपने शुरू किया तो आप इसको ढक्कन बंद कर कर रख दीजिए। लेकिन आपको यह ध्यान रखना होगा कि जब ढक्कन बंद करेंगे उससे जस्ट पहले आपको इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा भी डालना है। अब आपके पास कितनी चीजें हो गई? सबसे पहले आपने तेजपात के पत्ता डाला, इसके बाद आपने एक मुट्ठी चावल डाला, इसके बाद आपने एक चम्मच घी डाला, 100 एम एल पानी डाला और इसके बाद आपने सबसे लास्ट में इसमें दालचीनी का एक टुकड़ा डाल दिया। ये सारी चीजें आपने ली और बंद कर दी और शुक्रवार के दिन बंद कर कर सुरक्षित स्थान पर अपने घर में रख दिया। आज से यह उपाय शुरू नहीं हुआ, लेकिन आज से यह उपाय का क्रम शुरू हो गया। अब अगला शुक्रवार जब आएगा उस दिन से यह उपाय शुरू माना जाएगा। शुक्रवार अगले दिन जब आए, आप ढक्कन खोलिए, थोड़ा सा उसमें से जल, जो सारी चीजों का मिक्स आपने डाला है उसमें, उस जल में सारा अर्क आ गया होगा। उस जल को थोड़ा सा लीजिए, इस हाथ पर लगाइए, इस हाथ से लीजिए, इस हाथ पर लगाइए और हथेलियों पर उसको रगड़ लीजिए और अपनी मन में मनोकामना बोल दीजिए, जो भी मनोकामना आपकी है। ढक्कन बंद करिए, फिर वहीं सुरक्षित रख दीजिए। अब यह उपाय अगले शुक्रवार से जब आपने शुरू किया है तो कंटिन्यू 43 दिन चलेगा। डेली आपको ढक्कन खोलना है, दोनों हाथ पे आपको जल लगाना है और रगड़ लेना है। जब आपके 43 डेज हो जाएं तो इस सामान को जो भी आपने जार में रखा है, बहते हुए जल में या जहां पर पूजा का सामान विसर्जित किया जाता है वहां पर आप इसको विसर्जित कर दीजिए। आप देखेंगे आने वाले समय में जो विश आपने इस काम को करते हुए, इस उपाय को करते हुए मांगी थी, निश्चित रूप से आपके जीवन में पूर्ण होती है। राधे राधे।